गुड मॉर्निंग गाइस, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का एक और नए ब्लॉग में। एक्चुअली ये ब्लॉग टाटा टिगोर का रिस्टोरेशन पार्ट टू है। पार्ट वन देखने के बाद काफ़ी फ्रेंड्स का मैसेज आया था, कमेंट भी आई थी कि भाई पार्ट वन कब ला रहे हो, बट फुटेज डिलीट हो जाने की वजह से नहीं आ सका। बट अभी सब फुटेज रिकवर हो गई है और इस वीडियो में आपको सब इन्फॉर्मेशन मिल जाएगी आगे की। और पार्ट वन अगर आपने नहीं देखा हो तो आई बटन पे लिंक आ रहा है, जाइए और ज़रूर देखिए। चैनल पे नए हो तो subscribe कीजिए और वीडियो देखने के बाद लाइक कीजिए। Thank you. मिलते हैं वीडियो के बाद। तो जैसा कि आपने पार्ट वन में देखा था, accident के बाद हम कार को टाटा के सर्विस सेंटर में ले गए थे, पर वहाँ पर कुछ पार्ट्स अवेलेबल नहीं थे और एस्टीमेट भी कुछ ज़्यादा ही दिया था उन्होंने। और और वहाँ पर बाहर का कोई भी पर्सन अंदर नहीं आ सकता था, इसलिए हमें कार को टोइंग करके हमारे फ्रेंड्स के सर्विस सेंटर में ले गए थे। वो हमारे घर के पास ही में था। यहाँ आते ही उन्होंने कार को पूरा बिखेर दिया, engine, bumper, fender, battery, wiring सब उतार दिया, पीछे का बम्पर निकाल दिया और ये सिलेंडर भी अभी उतरेगा। पीछे का बम्पर निकाल दिया और ये सिलेंडर भी अभी उतरेगा क्योंकि ये डेंट को गर्म करके ठीक करना पड़ेगा। एप्रॉन को हमने बाहर ढूंढा कि कहीं मिल जाए और इधर लगा दे, पर नहीं मिलने पर ये एप्रॉन ठीक करने के लिए जैक लगा रहे हैं। एप्रॉन को जैक लगाकर खींचेंगे और गर्म भी करेंगे और वो अपने सही शेप में आ जाएगा। कार की फायरवॉल डैमेज थी, उसे वेल्डिंग करते वक्त डैशबोर्ड ख़राब न हो जाए इसलिए डैशबोर्ड भी निकाल दिया।
इतना सब खोलने के बाद इधर पता चल गया हमको कि इसमें डेंट और पेंट का काम ज़्यादा है। तो हमने सोचा कि इधर से ले जाके कार को किसी एक्सपर्ट के पास ले जाते हैं और उधर ही इसका डेंट का काम करवाते हैं तो अच्छा रहेगा। फिर हमने यहाँ से भी कार को टोइंग करके बॉडी वर्कशॉप में ले गए, जहाँ पे वो एक्सपर्ट था। वहाँ पर उन्होंने उसी दिन कार के पीछे का डेंट निकाल के बॉडी ठीक कर दी और बम्पर भी लगा दिया। तो कार हमारी पीछे से अभी ठीक हो गई थी। એટલે કઈ બાજુ માટી લગી. હમ. आगे में एप्रॉन का कुछ पार्ट हमको मिला था, कुछ नहीं मिला था। जो नहीं मिला था उसको अलाइनमेंट करके ठीक कर दिया और जो मिला था उसको वहाँ पे लगा दिया वेल्डिंग करके। एप्रॉन ठीक तरह से लग जाने के बाद बॉनेट के अंदर की बॉडी लाइन बिल्कुल ठीक हो जाने के बाद बॉनेट और साइड के फेंडर लगा दिए, उसी साथ डोर भी लगा दिया और अभी हेडलाइट और बम्पर दोनों फिट करेंगे। और जैसा कि आप देख रहे हो लाइट भी बहुत अच्छी तरह से फिटिंग आ गया है, जैसे कंपनी करती है ऐसे ही। अभी जहाँ पर गैप थी वहाँ पर सीलेंट भी भर दिया ताकि कलर अच्छी तरह से हो, शेप इसको अच्छा मिले। और दूसरी बात कि अभी ये सब काम हुआ है तो जंग भी इसमें लगने का खतरा रहेगा, तो ये सीलेंट की वजह से इसमें जंग भी नहीं आएगा।
एक बार ना हो।
सब पार्ट्स कार में जेन्युइन हम लाए थे टाटा का, और इसका फुल इंश्योरेंस है। तो अगर ओरिजिनल बिल आप नहीं दोगे तो इंश्योरेंस क्लेम नहीं होगा। इसीलिए ख्याल रखिए कि जब भी आपकी कार ऐसे ठीक करवाए तो पार्ट्स हमेशा उनके जेन्युइन स्टोर से ही बाई कीजिए और आप पक्का बिल भी ज़रूर लीजिएगा।
मिलते हैं वीडियो के बाद। वीडियो पसंद आया हो, पार्ट थ्री भी बहुत जल्द आ रहा है, तो उसको देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर दबाइए। Thank you. मिलते हैं अगले वीडियो में।